And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even
hello दोस्तों, मैं हूं मानव और आप देख रहे हो AnimeVerse. तो आज मैं आप लोगों को ब्लीच के सीज़न वन का एपिसोड फोर का एक्सप्लेनेशन करने जा। स्टार्टिंग में हम देखते हैं चैट को अपने कुछ दोस्तों के साथ और वहाँ एक तोता भी दिखाई देता है और एक लड़का बोलता है, ये एक श्रापित तोता है। फिर दूसरा दोस्त बोलता है हाँ ये एक श्रापित तोता है। जो भी ये तोते का पहले ओनर्स थे, वो लोगों के साथ बुरा हुआ और कुछ तो मर भी गए। तभी पहला वाला दोस्त बोलता है, ये तो एक बुरी बात है, मैं तो इस तोते को नहीं रखने वाला। तभी दूसरा दोस्त बोलता है कि चलो इस तोते को कहीं फेंक दे और या फिर इसे मार दें। तो दूसरा दोस्त बोलता है कि ये तो बहुत भयानक चीज़ है, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। तभी दूसरा दोस्त चैड को बोलता है, क्यों ना इस तोते को हम चैड को दे दे। तभी ऊपर से एक आयरन रॉड गिरता है और चैड उसे अपने ऊपर गिरने देता है अपने दोस्तों को बचाने के लिए। फिर हमें अंडरवर्ल्ड का सीन दिखाया जाता है। वहाँ पे एक होलो बोलता है कि हमें अपना काम चालू रखना है ह्यूमंस को खाने का। ह्यूमन हम हमारे अकेलेपन और हमारी मौजूदगी को पूरा करने के लिए। और उससे भी ऊपर एक सोल रीपर को, सोल रीपर का टेस्ट बहुत डिलीशियस होता है। एक बार जब तुम सोल रीपर का टेस्ट करोगे तो तुम अपने आप को रोक नहीं पाओगे। फिर वापस से चैड का सीन बताया जा, बताते हैं हमें और चैड के दोस्त चैड को पूछते हैं, तुम ठीक तो हो ना? तो चैड बोलता है हाँ मैं ठीक हूँ, बट चैड के सर से खून निकल रहा होता है। तभी वो तोता चैड को बोलता है, थैंक यू मुझे बचाने के लिए। और वो तोता बोलता है, हेलो, मेरा नाम यूरिची शिबाटा है और तुम्हारा नाम क्या है मिस्टर? तब चैड के दोस्त शौक हो जाते हैं कि ये तोता बोल बोल रहा है और बोलते हैं कि हाँ ये तोता सच में श्रापित है। तभी चैड भी अपना नाम बोलता है, साडो यासुतोरा, मैं पंद्रह साल का हूँ। तभी उसका एक दोस्त बोलता है, देखो चैड बर्ड में इंटरेस्ट है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि इचिगो रुकिया को बोल रहा होता है कि देखो मेरा जला हुआ मार्क ठीक हो गया खाली एक ही दिन में। तभी रुकिया बोलती है, सरप्राइज्ड हो गए, मुझे अपनी क्लास में कीड़ों में अच्छे ग्रेड आते थे और मेरे में ये टैलेंट भी है।
तभी इचिगो बोलता है, कीडो, सोल रिपर की भी स्कूल होती है क्या? तो रुकिया बोलती है हाँ तुम कह सकते हो। और पूछती है कि मैं इस जूस को कैसे पी सकती हूँ? तो इचिगो बोलता है, तुम्हें स्ट्रॉ से ऐसे होल करने का और स्ट्रॉ से जूस पीने का। तभी रुकिया पूछती है, कैसी स्ट्रॉ? तभी इचिगो का एक क्लासमेट वहाँ आ जाता है, उसका नाम मितुरियो होता है और मिजुरियो इचिगो और रुकिया को बोलता है, तुम दोनों फिर से एक साथ बहुत क्यूट लग रहे हो। तो इचिगो बोलता है, चुप रहो मिजुरियो, पागल हो। और बोलता है, तुम्हें सच में हम अच्छे फ्रेंड दिखाई देते हैं क्या? फिर रुकिया को स्ट्रॉ मिल जाती है और खुश होके बोलती है तो ऐसी दिखती है स्ट्रॉ। तभी मिजुरियो रुकिया को अपना इंट्रो देता है, मेरा नाम मिजुरियो कोजिमा, एज पंद्रह साल है। तभी इचिगो मिजुरियो को बोलता है, दूर रहना ये लड़की से। तब मिजुरियो सैड होके बोलता है, क्यों? तब इचिगो मिजुरियो को बोलता है, ये भले सीधी सिंपल दिखती है बट बहुत शानी लड़की है ये। तभी मिजुरियो इचिगो को बोलता है, चुप रहो इचिगो, तुम मेरी रेप्यूटेशन डाउन कर रहे हो। और बोलता है, तुम्हें पता है है ना इचिगो, मैं खाली बड़ी लड़कियों पे ही इंटरेस्ट दिखाता हूँ। तभी इचिगो बोलता है, तो तुम्हें रुकिया से संभल के रहना होगा, छोड़ो उसे। तभी वहाँ पे इचिगो का एक और दोस्त आता है और बोलता है कि ये तो न्यू खूबसूरत ट्रांसफ़र स्टूडेंट रुकिया है ना, ये तुम्हारे साथ क्या कर रही है? तभी मुजुरियो बोलता है, इचिगो इसे यहाँ लेके आया है। तभी इचिगो का दूसरा फ्रेंड अपना इंट्रो देता है, मैं कियागो असाना हूँ, वेलकम ब्यूटीफुल लेडी, तुम्हारा यहाँ स्वागत है। और बोलता है कि तुम्हें यहाँ कुछ भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे बता देना, मैं लेकर आऊँगा। तभी पीछे से चैड आता है और इचिगो चैड को ही बोल हाय बोलता है और पूछता है, ये बैंडेजेस कैसी लगी है तुम्हें? चैड तो चैड बताता है कि एक स्टील रॉड मेरे ऊपर गिर गया और मेरे हाथ की बात करे तो मेरी टक्कर हो गई एक बाइक के साथ। मेरे साथ बाइक वाले की टक्कर होने के बाद बाइक वाले को बहुत चोट लगी तो मैं उसे हॉस्पिटल छोड़ने गया। तभी किएगो बोलता है, एक ये बर्ड तुम्हें कहाँ से मिली? तभी बर्ड अपना नाम बोलता है, मेरा नाम यूरोइची शिबाटा है। तभी रुकिया और इचिगो को एक सोल की फीलिंग आती है और दोनों शौक हो जाते हैं। तभी किएगो बोलता है, ये तो अच्छी बात है, ये बर्ड बोलती है और खुद का इंट्रो देता है, मेरा नाम किएगो असानो है। तभी इचिगो चैट से पूछता है, तो कहाँ से मिला ये बर्ड तुम्हें चैट? तो चैट बोलता है, किसी ने। फिर तभी चैट रुक जाता, रुक के बोलता है, किसी ने दिया है ये बर्ड मुझे। तभी रुकिया इचिगो को बोलती है, कोई बात नहीं है घबराने की, मुझे इस सोल से इविल स्पिरिट की स्मेल नहीं आ रही है। और बोलती है, आज रात को हमें कौन सो करना होगा। तभी इचिगो बोलता है, एक और रात बिना सोए निकालनी पड़ेगी। तो रुकिया बोलती है, कंप्लेन करने की कोई बात नहीं है। और बोलती है, इचिगो दूसरे की सेफ्टी के बारे में बहुत सोच सोच रहा है। लग रहा है कि इचिगो धीरे धीरे सोल रीपर की चीज़ें सीखता जा रहा है। तभी इचिगो बोलता है, जब मैं एट्थ ग्रेड में था तब मैं चैट से पहली बार मिला था। मेरे बालों के कलर से लोगों का ध्यान मेरी तरफ ज़्यादा जाता था, पर अच्छे लोगों का नहीं, गुंडे लोगों का। और मैं हमेशा फाइट के बीच में ही रहता था। जब मैं फाइट के बीच में मार खा रहा था तभी चैड आया और और हमारी पहली मुलाकात फाइट में हुई। वो बंदा ऐसा था, खाली मार ही खा रहा था। तभी रुकिया बोली, है चैट, ये चैट सबसे अलग है। और बोली, ये जै, इसके जैसा कोई नहीं। और बोलती है, ये जूस टेस्टी है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि इचिगो अपने घर पहुंचता है। वहाँ पे कारिन भाग के बाहर जाती है। तो इचिगो पूछता है, यहाँ क्या हो रहा है? तो यूजू बोलती है कि यहाँ पे एक कार एक्सीडेंट हुआ है। तभी इचिगो के पापा फ़ोन पे किसी से गुस्से में बात कर रहे होते हैं। इचिगो पूछता है, मैं कोई हेल्प करूँ क्या डैड? तभी इचिगो के पापा बोलते हैं, कोई कॉर्नर में जाके बैठ जाओ और बीच में मत आना। तभी यूजू बोलती है, डैड ये एक लास्ट पेशेंट है जिसको हमें ट्रीट करना है। तभी इचिगो के डैड इचिगो को बुलाते हैं हेल्प के लिए। तभी इचिगो चैट को देख के शॉक हो जाता है और कारिन जब वो तोते को देखती है तो कारिन डर जाती है। फिर इचिगो के डैड चैट को देखते हैं और चैट के बैक पे एक होलो का मार्क होता है तो इचिगो के पापा को पता नहीं चलता क्या हुआ है। इचिगो समझ जाता है कि क्या हुआ है और चैड वहाँ से जा ही रहा होता है, तभी वो गिर जाता है और चैड का ट्रीटमेंट करने और इचिगो के डैड चैड का ट्रीटमेंट करने लगते हैं। तभी इचिगो रुकिया से पूछता है, तुम्हें महसूस हो रहा है क्या? तो रुकिया बोलती है हाँ मुझे भी महसूस हो रहा है, मुझे कुछ इविल स्पिरिट महसूस नहीं हुई, बट चैड की इंजरीज को देख के लग रहा है कि होलो का काम है ये। तभी कारिन को बुरा और डरी हुई दिखाई देती है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि यूजू बोलती है ब्रेकफास्ट रेडी है। तो इचिगो यूजू से पूछता है कारिन उठ गई क्या? तो यूजू बोलती है कारिन की तबीयत ठीक नहीं लग रही थी और उसे भूख नहीं, मुझे तो चिंता हो रही है कारिन की, ऐसे यूजू बोलती है। तभी इचिगो बोलता है कारिन की तबीयत ठीक नहीं है, ऐसा तो बहुत कम होता है। तभी इचिगो के पापा इचिगो को बोलते हैं कि चैड अपने कमरे में नहीं है। तो इचिगो चैड को ढूंढने निकल जाता है। तो रुकिया पीछे से इचिगो को पूछती है तुम्हारे पास कोई आइडिया है क्या चैड कहाँ गया होगा? तो इचिगो रुकिया को बोलता है नहीं है, तुम्हारे पास कोई आइडिया है क्या? तो रुकिया बोलती है नहीं, मेरे पास भी कोई आइडिया नहीं है और सोल सोसाइटी से भी कोई खबर नहीं मिली है अभी तक कोई होलो की। और बोलती है कि जब होलो के सोल का पीछा कर रहा होता है तो सिग्नल नहीं तो ही सिग्नल मिलता है, अगर कोई होलो सोल का पीछा नहीं कर रहा होता तो हमें कोई सिग्नल नहीं मिलता। इसका मतलब ये है कि होलो ह्यूमन वर्ल्ड और सोल सोसाइटी के बीच में कहीं छुपे हुए रहते हैं, तो सोल सोसाइटी भी होलो को फाइंड नहीं कर सकती। जब तक होलो बाहर आके किसी को मारते या फिर उसका पीछा नहीं करते तब तक हम होलो का पता नहीं लगा सकते, हमें वेट करना होगा होलो चैड के पीछे भागे तब तक। तो इचिगो बोलता है हम वेट नहीं कर सकते, हमें कुछ सोचना पड़ेगा। तभी इचिगो को आइडिया आता है कि हम चैड के बर्ड फ्रेंड का की सोल का पीछा कर सकते हैं। तो रुकिया बोलती है ये इम्पॉसिबल है। तभी इचिगो अपनी आंखें बंद करके कंसंट्रेशन करने लगता है। तभी रुकिया इचिगो से पूछती है ये सेंसेशन कैसी जो मुझे महसूस हो रही है। तभी नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि बर्ड चैड को बोलता है कि ये अच्छी बात नहीं कि तुम मेरी हेल्प कर रहे हो।
बट मुझे माफ़, माफ़ी मांगनी है तुमसे और तुम मुझे खाली सुनना कि मैं क्या बोल रहा हूँ। तभी बर्ड बोलता है कि जो भी मुझे अपने पास रखते हैं उसके पास बैड लक आता है। तभी चैड बोलता है हाँ मुझे पता है। तभी बर्ड बोलता है कि सॉरी मिस्टर, मुझे आप यहीं पे छोड़ दो और यहाँ से चले जाओ, जाओ यहाँ से। तो चैड बोलता है मैं ये नहीं कर सकता तुम्हारे साथ। तभी नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि कारिन बुरी हालत में इचिगो के पास पहुंचती है। तो इचिगो कारिन को देख के बोलता है तुम यहाँ पे क्या कर रही हो कारिन इतनी बुरी हालत में। तभी कारिन बोलती है मुझे तुम्हें कुछ कहना है इचिगो। तभी कारिन बेहोश हो जाती है और पीछे से रुकिया बोलती है कि इसे घर वापस लेके जाओ इचिगो। तो इचिगो रुकिया को बोलता है तुम पागल हो क्या, तुम अकेली होलो से नहीं लड़ सकती। तो रुकिया बोलती है मैं तुम्हें वादा करती हूँ मुझे कुछ नहीं होगा, तुम अभी कारिन को यहाँ से लेके जाओ वरना तुम डिस्ट्रैक्ट होते रहोगे, कारिन की चिंता करते रहोगे और होलो से अच्छी तरह फाइट नहीं कर पाओगे। तभी इचिगो लेके कारिन को लेके वहाँ से चला जाता है और रुकिया चैड का पीछा करने लगती है। फिर इचिगो कारिन को घर छोड़ छोड़ने जा ही रहा होता है। तब कारिन इचिगो को इचिगो को बोलती है हे इचिगो, तुम्हें उस सोल की मदद करनी होगी जो अभी तोते की अंदर है। मैंने देखा उसका पास्ट बहुत ही बुरा है, किसी ने उसकी मॉम का मर्डर कर दिया उसके वो बच्चे के सामने। वो बच्चा अभी अकेला है, तुम्हें उसे बचाना होगा इचिगो। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि रुकिया चैट का पीछा कर रही होती है। तभी वहाँ एक होलो आ जाता है और बोलता है कि बहुत अच्छी स्मेल आ रही है तुम में से। तभी वो होलो बोलता है बहुत डिलीशियस स्मेल आ रही है तुम में से, मैं तुम्हारी सोल को खा जाऊंगा। तभी होलो बोलता है, तभी रुकिया बोलती है कि तुम मुझे नहीं खा सकते होलो। तभी होलो बोलता है कि तुम मुझे देख सकती हो तो तुम में कुछ अलग बात होगी। तभी रुकिया अपने मन में स्पेल बोल रही होती है Bakudo number thirty three pale fire crash. But Hollow को उससे कुछ नहीं होता और होलो रुकिया को बोलता है कि हाँ ये स्पेल सोल रीपर का है, मुझे पता चल गया तुम एक सोल रीपर हो। तभी होलो रुकिया को बोलता है कि मैंने इससे पहले दो होलो को खाया जो इस बच्चे को बचाने आए थे। तभी रुकिया पूछती है ये बच्चा तुम्हारा मतलब है वो बच्चे की बच, बच्चे की ह्यूमन सोल जो अभी एक तोते के अंदर है। तो होलो बोलता है हाँ सही।
कहा तुमने? तो रुकिया होलो से पूछती है, क्यों तुम इस बच्चे की सोल का पीछा कर रहे हो? इस बच्चे ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? तभी होलो बोलता है, मैं एक ही शर्त पे तुम्हें बताऊंगा, तुम मुझे खाने दो बिना कुछ कहे। तो रुकिया बोलती है, तुम पागल हो क्या होलो? तभी नेक्स्ट सीन में हम कारिन को देखते हैं, इचिगो को बोलती है कि तुम्हें उस बच्चे को बचाना होगा और अब उस बच्चे को अकेला मत पढ़ने देना प्लीज़ इचिगो। तभी एपिसोड ख़त्म। Thanks guys, thanks for watching.